ऐसे कैसे वीडियोस बनाना छोड़ दूं मैं दोस्तों, अभी तो Political Science का एग्जाम अभी बाकी है, आप लोगों को Political Science में पार करवाना अभी बाकी है। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी का डिमांड को देखते हुए Political Science के टॉप 100 MCQ क्वेश्चंस लेकर आया हूं दोस्तों। जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, अपने सारे दोस्तों भी शेयर कर दें। चलिए फटाफट क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन वन देख सकते हैं दोस्तों, आपसे क्या पूछा गया है कि किसने कहा कि संविधान के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता। फटाफट इसको याद कर लीजिए दोस्तों, जेलिनेक ने कहा। किसने कहा था दोस्तों? जेलिनेक ने कहा था। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन टू की ओर। क्वेश्चन टू आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है। पूछा गया कि डॉक्टर अंबेडकर किस समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है, क्या पूछा गया दोस्तों? डॉक्टर अंबेडकर किस समिति के अध्यक्ष थे। यहां पर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं। तो याद रखिए दोस्तों, डॉक्टर अंबेडकर किस समिति के अध्यक्ष थे? प्रारूप समिति के। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर होगा। याद रखिएगा डॉक्टर अंबेडकर को संविधान का जनक भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन थ्री क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ? तो संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ था दोस्तों? 1946 में। कब? ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर याद रखिएगा। ठीक है, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन फोर की ओर। क्वेश्चन फोर में क्या पूछा गया कि संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो किसने की थी दोस्तों? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। याद रखिएगा जो अस्थायी अध्यक्ष थे। ठीक है, उस दिन कोई अध्यक्ष नहीं था तो एक दिन के लिए सबसे जो वृद्ध इंसान थे दोस्तों वो सच्चिदानंद सिन्हा थे, उन्हें अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया। बाद में राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। फाइव में क्या पूछा गया देख सकते हैं कि संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थी? तो याद करके जाइएगा तेरह, याद रखिएगा ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। संविधान सभा का चुनाव निम्नलिखित में से किस आधार पर हुआ? तो इसको याद करके जाइए दोस्तों, वर्गीय मताधिकार is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन सेवन देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया कि भारतीय संविधान सभा का गठन निम्न में से किस योजना की सिफारिश के आधारित था? तो याद रखिए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कैबिनेट। याद रखिएगा कैबिनेट मिशन योजना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एट नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो जनता पे निहित है। जनता जब चाहे तब सरकार गिरा सकती है। याद रखिएगा सरकार को चुनने का काम है जनता। ठीक है, हम लोग एक लोकतांत्रिक राज्य में बिलोंग करते हैं। ठीक है, ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नाइन क्या पूछा गया देख सकते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय ने किस महत्वपूर्ण निर्णय में कहा कि हमारे मौलिक अधिकारों में कोई कटौती नहीं की जा सकती? तो याद रखिए दोस्तों, Golaknath case is the correct answer, option जो बी आपको दिखाई दे रहा है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। टेन नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि किस अनुच्छेद ने अस्पृश्यता का उन्मूलन किया है, छुआछूत का उन्मूलन किया है? तो आर्टिकल नंबर 17 ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर करके ही जाना है। ठीक है, ये सारे के सारे क्वेश्चन JAC के फेवरेट क्वेश्चन है, JAC के रिपीटेड क्वेश्चन से इसको देखकर जाना ही है, क्योंकि Political Science का मॉडल सेट नहीं निकला है तो इसको देखकर जाना है, ठीक है। अपने सारे दोस्तों भी शेयर कर दे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्वेश्चन 11 में क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि किस दल ने संविधान सभा की बैठकों का बहिष्कार किया था। तो याद करके जाइएगा दोस्तों, मुस्लिम लीग जो है वो संविधान सभा की बैठकों का बहिष्कार किया था। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या पूछा गया कि मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए किसके द्वारा रिट जारी की जाती है। तो याद रखिए दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। 13 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि निम्न में से कौन मौलिक अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता है। तो याद रखिए दोस्तों, मौलिक अंतर्गत नहीं आता वो संपत्ति का अधिकार, ठीक है। पहले संपत्ति का अधिकार था, सात गो मौलिक अधिकार पहले था, लेकिन एक मौलिक मौलिक अधिकार को हटा दिया गया, वो संपत्ति का अधिकार को याद करके जाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 14 मौलिक अधिकारों के संशोधन में कौन सक्षम है दोस्तों? तो याद रखिएगा संसद। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट है, संसद, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन 15 की ओर। 15 में किस क्या कहा गया कि किसने कहा कि संवैधानिक उपचारों का मौलिक अधिकार भारतीय संविधान की अंतरात्मा है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, जो संविधान के जनक भी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। संविधान के किन प्रावधानों को न्याय योग्य नहीं माना गया है? तो इसका क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, ठीक है, यह न्याय योग्य नहीं माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं 17 नंबर क्वेश्चन में। सूची प्रणाली में किस देश में प्रचलित है? ये जो सूची प्रणाली है वो किस देश में प्रचलित है, ये आपसे क्वेश्चन नंबर 17 पूछा गया। तो ये स्विट्जरलैंड में भी प्रचलित है, ये जर्मनी में भी है, यानी ऑप्शन जो ए और बी बोथ है, ये दोनों का दोनों होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। क्वेश्चन नंबर 18 में क्या पूछा गया कि एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का निर्माता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या, ऑप्शन जो डी दिखाई दे रहा है वो करेक्ट आंसर है, थॉमस हेयर करके जाइएगा। 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली में कौन प्रत्याशी विजेता होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन जो डी है, चुनाव क्षेत्र में अन्य प्रत्याशियों से ज्यादा मत प्राप्त करने वाला वो विजेता होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। 20 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। भारत में चुनाव कौन कराता है? करके ही जाना है, चुनाव आयोग कराता है या फिर निर्वाचन आयोग को ही चुनाव आयोग के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। याद करके जाइएगा, चुनाव आयोग या निर्वाचन आयोग। चलिए आगे बढ़ते हैं 21 नंबर क्वेश्चन में देख सकते हैं क्या पूछा गया कि भारतीय संविधान के किस भाग में चुनाव आयोग की व्यवस्था की गई है? तो भाग 15 में की गई है। ऑप्शन जो ए है करके जाइए, क्योंकि JAC की तरफ से 2019 में क्वेश्चन पूछा गया। चलिए आगे बढ़ेंगे 22 की ओर। 22 में क्या पूछा गया दोस्तों, भारत में किनके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, राष्ट्रपति, ठीक है। याद करके जाइएगा, यह भी क्वेश्चन 19 में पूछा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं 23 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि एक व्यक्ति राष्ट्रपति के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो याद रखिए दोस्तों, कोई भी सीमा नहीं होता, लिमिट नहीं होता, याद रखिएगा, there is no limit. Option जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 24 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि किस संवैधानिक संशोधन द्वारा भारत में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से हटाकर घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है, ठीक है। पहले मताधिकार, वोट देने का अधिकार 21 इयर्स को होते थे, अब 18 इयर्स में हम लोग का वोटर कार्ड बन जाता है, यानी वोट देने का अधिकार हो जाता है। तो यहाँ पर क्या पूछा गया कि पूछा गया कि किस संवैधानिक संशोधन द्वारा, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर क्या 61 जो है ऑप्शन ए वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि राज्य के शासन में केंद्र का प्रतिनिधि किसे कहा गया है। तो राज्य के शासन में दोस्तों याद रखिए केंद्र का प्रतिनिधि कौन होते हैं, राज्यपाल होते हैं। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है, governor is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, 26 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया, कोई मंत्री जो सांसद या विधायक नहीं है उसे कितने समय में सांसद या विधायक होना अनिवार्य होगा, छह महीने के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, सिक्स मंथ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 27 नंबर क्वेश्चन में भारत में मनोनयन करने का अधिकार किसको है, तो वो राष्ट्रपति को है। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, राष्ट्रपति भारत का पहला नागरिक होता है, याद रखिएगा, ठीक है। ट्वेंटी बढ़ते हैं हम लोग, क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय प्रधानमंत्री अपने कार्यकाल में लोकसभा का सदस्य नहीं रहा, तो याद रखिएगा डॉक्टर मनमोहन सिंह, ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 29 क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि राज्यसभा में निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, तो याद रखिएगा ढाई सौ, ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, ढाई सौ is the correct answer, two fifty is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी नंबर क्वेश्चन में लोकसभा की निर्वाचित सीटों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 550, ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन बी वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 31 क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि निम्नलिखित में से भारत में किस राज्य में द्विसदनीय विधायक नहीं है, तो याद रखिएगा झारखंड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, झारखंड में एक सदनीय है, द्विसदनीय नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 32 में क्या पूछा गया कि संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, तो इसको याद करके जाना है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष, ठीक है, Lok Sabha speaker is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्टी थ्री में क्या पूछा गया, पूछा गया कि भारत में किसी विधेयक को धन विधेयक कौन प्रमाणित करता है, तो इसका भी याद करके जाना है, लोकसभा का अध्यक्ष ही सही है, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, लोकसभा स्पीकर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया कि लोकसभा जो है दोस्तों भारत में लोकसभा का अध्यक्ष याद रखिएगा निर्वाचित किया जाता है, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया देख सकते हैं कि विधान परिषद के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं, तो याद रखिएगा सिक्स ईयर्स, ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया कि भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधायक ला जा, विधेयक ले जा, लाया जा सकता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों या तो लोकसभा में या तो राज्यसभा में, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन है, तो याद रखिए दोस्तों Meira Kumar is the correct answer, option B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन राष्ट्रपति के निर्वाचन में तो मतदान नहीं करते किंतु उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान करते हैं, ठीक है, तो इसका याद करिएगा दोस्तों ऑप्शन जो आपको बी दिखाई दे रहा है वो करेक्ट आंसर है, संसद के मनोनीत सदस्य, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर। थर्टी नाइन में क्या पूछा गया देख सकते हैं कि कानून के शासन पदबंध की रचना किसने की, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है, तो याद करके जाइएगा दोस्तों A V Dicey is the correct answer, क्या हो जाएगा ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अवकाश आयु कितनी है? याद रखिएगा रिटायरमेंट एज क्या है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो 62 इयर्स, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है, इसको करके जाइएगा, JAC की तरफ से 2019 में पूछा गया। चलिए 41 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय है, करके जाना है दोस्तों। भारत में कुल 25 गो है, कितना है 25, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 42 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया कि सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल कितने न्यायाधीश है। ये भी क्वेश्चन फेवरेट क्वेश्चन है JAC का, याद करके जाइएगा दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 31। क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है 31। चलिए 43 नंबर क्वेश्चन देखेंगे क्या पूछा गया कि संघ सूची में कुल कितने विषय दिए गए हैं। तो याद रखिए दोस्तों 100 विषय दिए गए। कितने दोस्तों? 100 विषय दिए गए हैं। जब संविधान लागू हुआ था तब कितना था दोस्तों? 97, अभी वर्तमान में 100 विषय है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 44 की ओर। 44 में क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक है किसने कहा? ये याद रखिएगा दोस्तों, KC Wheare is the correct answer. कहां मिल जाएगा? ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 45 देखते हैं क्या पूछा गया, निम्न में से कौन समवर्ती सूची का विषय है। तो याद रखिए दोस्तों समवर्ती सूची का विषय जो है वो विवाह और तलाक है, याद रखिएगा। कहां है? ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, विवाह और तलाक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 46 की ओर कि भारत में सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय ढांचा का विचार कहां से लिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Canada is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 47 की ओर। 47 में पूछा गया कि केंद्र राज्य संबंध में विवाद का एक कारण क्या रहा है दोस्तों? तो याद रखिएगा राज्यपाल का पद, ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है सी ये है करेक्ट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग 48 का आंसर देखते हैं क्या है कि भारतीय संघात्मक व्यवस्था में अवशिष्ट शक्तियां किसके पास है। तो याद रखिएगा संसद के पास है। किस किनके पास है दोस्तों? संसद के पास है। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है, पार्लियामेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग 49 की ओर। 49 में क्या पूछा गया देख सकते हैं कि राज्य के चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है। तो वो कौन करता है दोस्तों? राज्यपाल करता है। ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 50 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया कि सन 1959 में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य है राजस्थान। ठीक है, रा से राज्य, रा से राजस्थान, याद करके जाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 51 की ओर। ठीक है, 51 देख सकते हैं क्या पूछा गया है। पूछा गया कि भारत में किस राज्य, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज की स्थापना किया गया है? तो रा से राज्य, रा से Rajasthan, option A complete answer हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं 52 की ओर। भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध है किनके साथ है दोस्तों? तो याद रखिएगा पंचायती राज व्यवस्था से है। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 53 की ओर। 53 में क्या पूछा गया कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज्य प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो याद रखिएगा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 54 की ओर देखते हैं क्या है कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों के अधिकार क्षेत्र में आने वाले कितने विषयों का उल्लेख किया गया है? टोटल 29 विषयों का उल्लेख किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, JAC की तरफ से 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं 55 नंबर क्वेश्चन की ओर। संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? होली होली डॉक्यूमेंट किसने कहा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी आर अंबेडकर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 56 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया पर किस देश का प्रभाव है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दक्षिण अफ्रीका। क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 57 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या पूछा गया कि भारतीय संविधान पर निम्नलिखित में से किसने सर्वाधिक प्रभाव छोड़ा? तो इसका याद करके जाइएगा दोस्तों, भारत सरकार अधिनियम 1935। क्या याद करके जाइएगा? भारत सरकार अधिनियम 1935। चलिए 58 क्वेश्चन देखते हैं। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के किस संविधान में है? तो याद रखिए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्य के नीति निदेशक तत्व में। तो कहां है दोस्तों? ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 59 की ओर बढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बुक का नाम है दोस्तों कि रिपब्लिक नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो याद करिएगा दोस्तों, प्लेटो है, प्लेटो। याद रखिएगा, ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है, रिपब्लिक के लेखक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। 60 नंबर क्वेश्चन, किसने कहा कि राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन राज्य से शुरू होकर राज्य पर ही समाप्त हो जाता है? तो इसका याद करके जाइए दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो ए आपको दिखाई दे रहा है वो करेक्ट आंसर है, J W Gardner is the correct answer. चलिए 61 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या पूछा गया कि प्राचीन युग में राज्य का क्या रूप था? तो प्राचीन युग में राज्य का क्या रूप था दोस्तों? याद करके जाइएगा, राज्य को नगर राज्य के नाम से जाना जाता था। चलिए 62 की ओर बढ़ते हैं। पॉलिटिक्स नामक, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक नाम है, ठीक है, पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है, इसको करके जाइएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अरस्तु इज द करेक्ट आंसर, याद कर जाइएगा। राजनीति के जनक भी इन्हीं को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं 63 की ओर कि आधुनिक राजनीति के वैज्ञानिक कौन है? तो डेविड ईस्टन है। कौन है दोस्तों? David Easton is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए 64 की ओर बढ़ते हैं। राजनीतिक विज्ञान का जनक माना जाता है, एकदम सही क्वेश्चन है दोस्तों कि इनका फादर कौन है, Political Science का फादर कौन है दोस्तों, आप सही बताए, अरस्तु is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 65 की ओर कि नई राजनीति का पिता किन्हें कहा जाता है। देखिए मॉडर्न पॉलिटिक्स का जो जनक है वो मैकियावेली है। कौन है दोस्तों? याद रखिएगा मैकियावेली। अगर सिर्फ और सिर्फ राजनीति पूछे तो अरस्तु ठीक कीजिएगा, लेकिन अगर नई राजनीति आ जाए दोस्तों, मॉडर्न राजनीति आ जाए, आधुनिक राजनीति आ जाए, तो उसका करेक्ट आंसर कीजिएगा मैकियावेली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं 66 की ओर। क्या पूछा गया कि राजनीति विज्ञान का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है, किसने कहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Gardner is the correct answer. क्या हो जाएगा? Option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 67 की ओर। क्या पूछा गया है कि किसने कहा है कि मनुष्य जन्म से स्वतंत्र है किंतु हर जगह बेड़ियों से जकड़ा हुआ है? 2020 में यह क्वेश्चन पूछा गया, इसका करेक्ट आंसर है रूसो। क्या हो जाएगा? Rousseau is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को 68। निम्नलिखित में से कौन ऑन लिबर्टी पुस्तक के लेखक है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है ऑन लिबर्टी, 2018 में पूछा गया, 20 में पूछा गया, आप लोग का भी पूछा जाएगा। ठीक है, तो J S Mill is the correct answer, option A is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 69 की ओर। लिबर से लिबर्टी शब्द बना है, लिबर का संबंध निम्न में से किस भाषा से है? तो याद रखिएगा लेटिन भाषा से है। लॉ से लिबर, लॉ से लेटिन, याद करके जाइएगा, ऑप्शन ए को टिक करके आइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 70। लिबर शब्द का शाब्दिक अर्थ निम्न में से क्या है दोस्तों? तो याद करके जाइएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सभी प्रकार के बंधनों का अभाव। क्या हो जाएगा दोस्तों? सभी प्रकार के बंधनों का अभाव, ऑप्शन सी में आपको दिखाई दे रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 71, किसने फ्रीडम फ्रॉम फियर, याद रखिएगा किसने फ्रीडम फ्रॉम फियर नामक पुस्तक लिखी, 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। और एक इंपॉर्टेंट बुक का नाम है फ्रीडम फ्रॉम फियर, इसका याद करके जाइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi is the correct answer, ठीक है। आंग सान सू की, देखिए भूत झाड़ने वाला मंत्र लग रहा ना, तो फ्रीडम फ्रॉम फियर, अगर फिर फियर से अगर आपको डर से आपको आजादी चाहिए तो आंग सान सू की मंत्र पढ़ना बहुत जरूरी है, इससे भूत भाग जाते हैं, ठीक है, याद करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 72 की ओर। 72 में क्या पूछा गया, long walk to freedom, class 10 में आप लोग पढ़े होंगे दोस्तों नेल्सन मंडेला, ठीक है। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, नेल्सन मंडेला, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 73 की ओर, क्या पूछा गया, निम्न में से कौन राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आजीविका पाना is the correct answer, option B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 74 की ओर, क्या पूछा गया कि व्यक्ति पर बाहरी प्रतिबंधों के अभाव को क्या कहेंगे, तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों स्वतंत्रता, ठीक है। आपका कोई भी यदि क्या पूछा गया कि व्यक्ति का यदि बाहरी प्रतिबंध का अभाव होगा that means आप स्वतंत्र हैं, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि यह कथन किसका है कि गरिमापूर्ण मानवीय जीवन जीने के लिए जरूरी है कि हम भय पर विजय पाए, तो इसका करेक्ट आंसर है आंग सान सू की। भाई मतलब दोस्तों भूत का, मैंने बताया कि भूत का अगर मंत्र, अगर भूत भगाना है तो आंग सान सू की मंत्र पढ़िए, डर भाग जाएगा, ठीक है। तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा option B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 76 की ओर, क्या पूछा गया है, पूछा गया है कि स्वतंत्रता के सकारात्मक दृष्टिकोण के पक्षधर निम्न में से कौन नहीं है, ठीक है। देखिए पॉजिटिव एटीट्यूड में समर्थन कौन नहीं दे रहा है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ ए हायक, याद रखिएगा ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 77 नंबर क्वेश्चन में कि कौन सी सरकार व्यक्ति की स्वतंत्रता पर कम से कम प्रतिबंध लगाती है, तो वो लगाती है कौन दोस्तों, याद रखिएगा लोकतांत्रिक सरकार, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को 78 में कि हम स्वयं पर क्या, जब हम स्वयं पर शासन करना सीखते हैं तभी स्वराज है, ठीक है, किसका कथन है दोस्तों, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, इसका करेक्ट आंसर है Mahatma Gandhi is the correct answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, क्या पूछा गया नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर 79 में पूछा क्या गया है कि हॉब्स को किस रूप में जाना जाता है, 19 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो हॉब्स को किस रूप में जाना जाता है दोस्तों, राजनीतिक दार्शनिक के रूप में, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 80 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, 80 नंबर क्वेश्चन पूछा गया ए थ्योरी ऑफ जस्टिस। चलिए और एक इंपॉर्टेंट बुक का नाम आ गया दोस्तों, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस, ठीक है, जैक की तरफ से उन्नीस में पूछा गया, ठीक है। ए थ्योरी ऑफ जस्टिस नामक पुस्तक किसने लिखी थी, तो जॉन रॉल्स, ठीक है, याद करके जाइएगा, जॉ से जस्टिस, जॉ से जॉन रॉल्स, इसको याद करके जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं 81 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया देख सकते हैं। 81 में पूछा गया है क्या कि प्राचीन भारतीय समाज में न्याय का संबंध था, तो याद रखिए धर्म से, ठीक है, धर्म is the correct answer, option C is the correct answer. चलिए 82 में बढ़ते हैं हम लोग, क्या पूछा गया, प्लेटो ने अपनी किस पुस्तक में न्याय संबंधी अवधारणा की व्याख्या की है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा द रिपब्लिक, याद रखिएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन आ जाएगा ना कि प्लेटो ने कौन सी बुक लिखी है, द रिपब्लिक लिखी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर 83 सच बोलना और कर्ज की अदायगी ही न्याय है, किसने कहा है? 83 का आंसर हो जाएगा प्लेटो। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्लेटो, ठीक है। एग्जाम आप लोग को है दोस्तों, लेकिन टेंशन मेरा है, टेंशन से रात तक सोए नहीं है दोस्तों, नींद ही नहीं आ रहा था कैसे आप लोग के लिए वीडियोस प्रोवाइड करूं, ठीक है। बहुत कम समय दिया गया दोस्तों, तीन तीन चार चार पेपर एक ही दिन का एग्जाम, एकदम समय नहीं दिया गया दोस्तों, कुछ नहीं कर पा रहे, ठीक है। लेकिन चलिए जितना हो सकता है मेरे स्तर में वीडियोस बनाया जा रहा है, टेंशन मत लीजिए, अच्छे से देख कर आइएगा, ठीक है। देखिए हर सब्जेक्ट में ट्वेंटी प्लस स्कोर कीजिएगा ना दोस्तों तो पास आप लोग हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे, ठीक है। ट्वेंटी से कम नहीं करना है और फोर्टी का फोर्टी आप लोग को अटेम्प्ट करके आना है, ठीक है। तो डरिए मत दोस्तों, आप लोग अच्छे से कीजिए। आप लोग ट्वेल्थ में साथ जरूर दूंगा, ट्वेल्थ में शुरुआत से हम लोग तैयारी करेंगे दोस्तों, हम धाकड़ तैयारी करेंगे, फुल मार्क्स लाने की कोशिश करेंगे, हम झारखंड में तबाही मचा कर रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन को। 84 में क्या पूछा गया? 84 में पूछा गया कि किस लैटिन शब्द से जस्टिस अर्थात न्याय शब्द की उत्पत्ति हुई है। तो याद रखिए दोस्तों, जस्ट से जस्टिस होता है, याद रखिए, ठीक है। ये है जस्ट का अर्थ होता है टू बाइंड। क्या होता है दोस्तों? टू बाइंड, याद रखिएगा। तो जस्ट जो है वर्ड वो सही आंसर है, ठीक है। जस्टिस जो है वो जस्ट शब्द से हुआ है, जस्ट का अर्थ होता है बांधना, to bind is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 85 की ओर। फुटपाथ पर रहने और बुनियादी जरूरतों की पूर्ति के लिए संघर्ष करने वाले व्यक्ति के लिए किस अधिकार का मूल्य नहीं है? तो याद रखिए दोस्तों, राजनीतिक अधिकार, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग 86 नंबर क्वेश्चन में। 86 में क्या पूछा गया? एक व्यक्ति द्वारा घर में टेलीफोन लगवाने के लिए आवेदन दिया गया है, दो महीना बीत जाने पर भी घर में टेलीफोन नहीं लगा। हाय रे, कितना महीना पहले आवेदन दिया गया दोस्तों एप्लीकेशन? दो महीना पहले, अभी तक नहीं लगाया, देख सकते हैं। व्यक्ति देरी तक देरी का कारण जानने के लिए किस अधिकार का प्रयोग करेगा? तो सूचना का अधिकार का प्रयोग करेगा, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 87 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। संघ या संगठन बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार दोस्तों? ये स्वतंत्रता का अधिकार है। स्वतंत्रता का अधिकार आपको कहीं दिखाई दे रहा है? हमको तो नहीं दिखाई दे रहा। आप लोग को इनमें से कौन सा आंसर सही लगता है कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं 88 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों? राज्य अधिकारों की सृष्टि नहीं करता है बल्कि उन्हें मान्यता प्रदान करता है, किसने कहा है? तो याद करके जाइए दोस्तों, ये लॉस्की ने कहा है, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 89 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि भारत में नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। JAC की तरफ से 2020 में पूछा भी गया क्वेश्चन है कि याद रखिएगा भारत में नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1955 में, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट आंसर है। 19 क्या है 55, 1955 में, याद करके जाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं 90 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि सबसे पहले किस देश ने महिलाओं को मताधिकार दिया था? तो न्यूजीलैंड ने, याद रखिएगा न्यूजीलैंड, ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए 91 नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं। भारत में नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार किसको है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद is the correct answer, parliament is the correct answer, option C parliament, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं 92 नंबर क्वेश्चन में, किस क्रांति के बाद राष्ट्रवाद की लहर तेज हो गई? तो याद रखिए दोस्तों फ्रांस की क्रांति जो कब हुई थी? 1789 में हुई थी, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं 93 नंबर क्वेश्चन में, किसने कहा कि राष्ट्रवाद पूंजीवाद अवधारणा है? राष्ट्रवाद पूंजीवादी अवधारणा है किसने कहा है? कार्ल मार्क्स ने कहा है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट आंसर है।
चलिए 94 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है कि निम्न में से कौन राष्ट्रवादी भावना नहीं है। तो याद रखिए दोस्तों, यहाँ ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है कि क्रिकेट मैच में अपने देश की हार और दूसरे देश की जीत पर खुशी मनाना। पागल है क्या? पागल आदमी ना अपना देश का हार पर खुशी मनाता है, ठीक है। याद रखिए दोस्तों, ये जो है ये ग-, सही आंसर है, ठीक है। इसको याद करके जाना है कि ये राष्ट्रवादी भावना नहीं है। राष्ट्रवादी भावना अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम, अपने रा-, राष्ट्र के प्रति लगाव, अपने राष्ट्र के प्रति रेस्पॉन्सिबिलिटी होता है, ठीक है। मजाक नहीं उड़ाना चाहिए अपने देश को लेकर, ठीक है। अपने देश को हमेशा गर्वान्वित महसूस करवाना चाहिए, ठीक है। उनके लिए कुछ करना है दोस्तों, हमारे इस मातृभूमि के लिए कुछ करके दिखाना है, ठीक है। 95 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया देख सकते हैं, किसने आज के देश को भूमंडलीय गांव की संज्ञा दी है? संज्ञा दी है that means नाम दिया गया दोस्तों भूमंडलीय गांव का, किनके द्वारा दोस्तों? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मार्शल मैकलुहान। क्या हो जाएगा दोस्तों? मार्शल मैकलुहान, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट आंसर है। 96 देखते हैं, फ्रांसीसी क्रांति का क्या नारा था? याद करके जाइए दोस्तों, तीनों का तीनों नारा था, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है इनमें से सभी। चलिए 97 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया, किस वर्ष भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता, धर्म निरपेक्षता शब्द जोड़ा गया था? आप सभी को पता है 1976 is the correct answer, option C is the correct answer. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, JAC की तरफ से 2020 में पूछा भी गया है। चलिए 98 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया, किस देश के संविधान को शांति संविधान कहते हैं? आप सभी को पता है इसका करेक्ट आंसर है जापान देश, ठीक है, Japan is the correct answer. चलिए 99 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया, विकास की वैकल्पिक अवधारणा कौन है? तो इसका याद कीजिएगा, इनमें से सभी ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देख सकते हैं इस महावीडियो का, क्या पूछा गया, किसने संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था? वो हमारे भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है सी वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये था दोस्तों आज का टॉप 100 MCQ टाइप क्वेश्चन, इसको देखकर ही जाना ही जाना है, ठीक है। इसको देखकर जाइए तो आपका Political Science का लगभग लगभग तैयारी हो गया दोस्तों। आप लोग कुछ भी कीजिए 20 प्लस एकदम सही करके आइएगा, ठीक है। हम लोग को सबको पास करना है, लेकिन 12 में तबाही मचा कर रखना है, ठीक है। 12 में अच्छे से तैयारी करेंगे, ठीक है। एक दिन में इतना तैयारी कैसे होगा, ये तो पॉसिबल नहीं था। चलिए आप लोगों के लिए मेहनत जारी है, और किस चीज का आप लोगों को वीडियो चाहिए वो भी कमेंट बताइए दोस्तों। अगर इस वीडियो को थोड़ा भी अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो प्लीज ईमानदारी से इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच, लाइक कीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा ताकि मैं मोटिवेट हूं, ठीक है। आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं, ठीक है, ताकि आप लोग पास होकर ट्वेल्थ में मेरे साथ फिर से जुड़िएगा, ठीक है। इलेवेंथ में एक जन भी मत रहिएगा, ठीक है। ट्वेल्थ में आना है, अब हम लोग का नया घर है ट्वेल्थ, इलेवेंथ पुराना घर है, ठीक है। अब इसको छोड़ने का बारी आ गया है। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।